हेलो एंड welcome friend, आपके ही अपने यूट्यूब चैनल ड्रीम क्रिक गुरु में आज हम बात करने वाले हैं जो इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच सेकंड टेस्ट मैच होने वाला है, इसके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे दोस्तों। टीम न्यूज़ के बारे में चर्चा करेंगे, आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे और दोस्तों साथ में हम चर्चा करने वाले हैं प्लेयर स्टेटस के बारे में। तो आप वीडियो को पूरी देखते रहिएगा और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना है। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले हम यहाँ से ग्राउंड स्टेटस के बारे में। तो आप यहाँ से देख सकते हो द रोज बाउल साउथहैम्पटन में मैच होने वाला है, जो कि दोस्तों आमतौर पर इतना स्कोरिंग विकेट नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आमतौर पर टेस्ट में ज़्यादा ज़्यादा स्कोर बनते हैं लेकिन इत, इत, इतना स्कोरिंग विकेट नहीं है। आप देख सकते हो यहाँ पर टोटल पचास मैच खेल गए हैं, इनमें से पहले बल्लेबाजी करने वाली मात्र इक्कीस मैच और सेकंड बल्लेबाजी करने वाली छब्बीस मैच विन किया है। फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर के बारे में बात करें तो आप देख सकते हो दो सौ चौवन, वहीं सेकंड इनिंग्स दो सौ बाईस है। यदि लास्ट पांच मैचों के बारे में बात की जाए तो दोस्तों फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करने वाली दो मैच जीती है, सेकंड वाली एक जीती है और एक मैच यहाँ पर इनका ड्रॉ रहा है। तो यदि लास्ट पांच के हिसाब से बात की जाए तो जो टॉस जो टीम टॉस जीतेगी वही आपके लिए बल्लेबाजी करती हुई नजर आ सकती है। हाईएस्ट टोटल और दोस्तों आप ये देख लीजिएगा क्या होता है कि मैं पूरा बताता हूँ तो वीडियो थोड़ी बड़ी हो जाती है। यदि लास्ट मैच के बारे में बात की जाए तो आप यहाँ से देख सकते हो पाकिस्तान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन सौ छब्बीस रन बनाए थे, वहीं शान मसूद ने आपके लिए एक सौ छप्पन बनाकर दिया थी और बाबर आजम ने आपके लिए यहाँ से उनहत्तर रन बनाकर दिए थे। स्टुअर्ट ब्रॉड ने तीन विकेट और जोरफा आर्चर ने तीन विकेट चटकाए थे। तो आप देख सकते हो लास्ट ये फर्स्ट इनिंग का। वहीं इंग्लैंड की ओर से बात करें तो दोस्तों इन्होंने दो सौ उन्नीस ही बना पाए थे, यहाँ पर पाकिस्तान ने बढ़त ले ली थी, लेकिन दोस्तों फिर भी पाकिस्तान मैच हारी थी। तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि सेकंड इनिंग्स में पाकिस्तान कितना खराब खेली थी। ओली पोपे ने आपके लिए यहाँ से बासठ रन बनाए थे, जॉस बटलर अड़तीस, यासिर शाह ने चार विकेट और दोस्तों सदाब खान ने दो विकेट चटकाए थे। यदि पाकिस्तान की सेकंड इनिंग्स की बात की जाए तो मात्र एक सौ उनहत्तर रन बना पाई थी। जी हाँ दोस्तों, मात्र एक सौ उनहत्तर। यासिर शाह जो कि इनके बॉलर हैं दोस्तों, हाईएस्ट स्कोरर रहे थे और आप देख सकते हो रिजवान मोहम्मद ने भी यहाँ से सत्ताईस रन बनाए थे। स्टुअर्ट ब्रॉड तीन विकेट और क्रिस वोक्स आपके लिए दो विकेट निकाल कर दिए थे। इंग्लैंड की ओर से बात करें तो दोस्तों क्रिस वोक्स ने शानदार यहाँ पर बल्लेबाजी की और चौरासी रन की इनिंग्स खेलकर दी, जो कि लास्ट मैच में हमारे कैप्टन थे। दोस्तों आपने देखा होगा टेलीग्राम पर हमने टीम प्रोवाइड कराई थी, तो आप एक बार टेलीग्राम से जुड़ सकते हो, क्योंकि दोस्तों आफ्टर टॉस मेरे पास जो भी न्यूज़ आती है मैं आपके लिए टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड कराता हूं और फाइनल टीम भी आपके लिए टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड कराता हूं। जिन मैच की मैं आपके लिए वीडियो उपलब्ध नहीं कराता उनकी टीम भी टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड कराता हूं। यदि आपके लिए बाई चांस लिंक काम नहीं करती तो आप जाकर टेलीग्राम पर सर्च बॉक्स में दोस्तों ड्रीम क्रिक गुरु, जी हाँ दोस्तों ड्रीम क्रिक गुरु टाइप कर सकते हो, तो आपके लिए वहां से मेरा चैनल खुल जाएगा। दोस्तों आपके लिए ये सिंबल देखना है और हमारा चैनल ज्वाइन कर लेना है। चलिए बात करते हैं अब हम यहाँ से दोस्तों टीम न्यूज़ के बारे में। तो आप देख सकते हो बेन स्टोक्स आपके लिए खेलती हुई नजर नहीं आएंगे पर्सनल रीजन की वजह से, इनकी जगह दोस्तों जैक क्रॉली आपके लिए खेलती हुई नजर आ सकते हैं। ओली रॉबिन्सन आप देख सकते हो यहाँ पर दोस्तों को स्क्वाड में जोड़ दिया गया है दोस्तों इनकी बेन स्टोक्स की जगह। मार्क वुड, जोरफा आर्चर या दोस्तों यहाँ से जेमी एंडरसन, एंडरसन को भी आराम देने की बात चल रही है। इन दोनों में से किसी की जगह मार्क वुड खेलती हुई नजर आ सकते हैं दोस्तों। आफ्टर टॉस आपके लिए सब क्लियर कर दिया जाएगा टेलीग्राम पर, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा।
लिंक के थ्रू जुड़ सकते हो, जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, या दोस्तों आप जुड़ सकते हो यहाँ से टेलीग्राम पर जाकर ड्रीम क्रिकेट गुरु सर्च आपके लिए करना है। पाकिस्तान दोस्तों सदाब खान को शायद ना खिलाए क्योंकि इनसे इतनी गेंदबाजी नहीं कराई गई थी। इनकी जगह एक एक्स्ट्रा बल्लेबाज, जी हाँ दोस्तों एक्स्ट्रा बल्लेबाज इमाम उल हक या फवाद आलम को खिलाया जा सकता है। दोस्तों फवाद आलम एक शानदार पिक आपके लिए हो सकता है। तो दोस्तों इनके बाद इनके भी आपके लिए टॉस के बाद मैं टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। अब देख लेते हैं यहाँ से इंग्लैंड की संभावित ग्यारह और बैटिंग ऑर्डर। सबसे पहले आपके लिए रॉरी बर्न्स डोमिनिक डोमिनिक सिबली के साथ ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। तो आप यहाँ से देख सकते हो दोस्तों इन्होंने ज़्यादा कुछ नहीं किया है। यदि यदि पिछले चार पाँच टेस्टों की बात की जाए सिर्फ एक में स्कोर किया है दोस्तों। आप देख सकते हो यहाँ से वो कि वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ खेला था दोस्तों, फर्स्ट इनिंग में इन्होंने फिफ्टी सेवन किए थे और सेकंड इनिंग्स में नाइन रन का स्कोर इन्होंने किया था। तो आप यहाँ से इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, अवॉइड भी कर सकते हो। डोमिनिक सिबली इन्होंने दोस्तों पिछले चार मैचों की बात की जाए दोस्तों बहुत नाराज़ किया है, बल्लेबाज काफ़ी शानदार है लेकिन दोस्तों इतना इन्होंने इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया। आप देख सकते हो आठ run, zero run, zero run, एक सौ बीस रन। और उसके अलावा बात करें दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हो सेकंड इनिंग्स में तो दोस्तों ये थोड़ा बहुत यहाँ से परफॉर्मेंस करने में दोस्तों सफल हुए हैं। यदि आप सेकंड इनिंग्स के बेस पर इन्हें लेना चाहते हो तो बिल्कुल ले सकते हो। भाई जीरो दोस्तों यहाँ से जैक कारवली आपके लिए खेलती हुई नजर, क्रॉली आपके लिए खेलती हुई नजर आ सकते हैं दोस्तों। आफ्टर टॉस इनके बारे में न्यूज़ आपके लिए टेलीग्राम पर दे दी जाएगी। उसके अलावा बात करें आप देख सकते हो यहाँ से जो रूट हो जाते हैं दोस्तों, ये इंपोर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। ओली पोपे हैं दोस्तों, काफ़ी स्ट्रॉन्गली स्ट्रॉन्ग दोस्तों, इनकी जो बैटिंग टेक्निक है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो आप यहाँ से इन्हें भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। फर्स्ट इनिंग में तो दोस्तों इन्होंने आप देख देख सकते हो यहाँ से स्कोर किया है, लेकिन सेकंड इनिंग्स में इतना स्कोर इन्होंने नहीं किया। वहीं बात करें दोस्तों यहाँ से जॉस बटलर के बारे में, तो आप देख सकते हो दोस्तों जॉस बटलर पर दारोमदार बढ़ जाता है दोस्तों, क्योंकि इनकी टीम की ओर से बेन स्टोक्स खेलती हुई नजर नहीं आएंगे, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। वहीं क्रिस वोक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं, क्योंकि आपके लिए गेंदबाजी तो करेंगे ही करेंगे, उसके साथ बल्लेबाजी से भी स्कोर कर कर दे सकते हैं, जैसे कि आपने लास्ट मैच में भी देखा। आप देख सकते हो चार विकेट निकाले लास्ट मैच में टोटल, और इन्होंने लगभग सौ रन का स्कोर भी कर कर आपके लिए दिया। डॉम बेस आपके लिए खेलते हुए नजर आ सकते हैं, आप देख सकते हो दोस्तों इतना हारा कि भारी भरकम इन्होंने परफॉर्मेंस नहीं किया। लेकिन वहीं बात करें स्टुअर्ट ब्रॉड के बारे में, तो आप देख सकते हो लास्ट मैच में छः विकेट इन्होंने निकाले हैं, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो दोस्तों। इस ग्राउंड पर इनका काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा बात करें आपके लिए यहाँ जोरफा आर्चर, इन्हें चेंजेस किया जा सकते हैं, इन दोनों में से किसी की जगह दोस्तों मार्क वुड को खिलाया जा सकता है। आप हालांकि आप देखोगे यहाँ जेम्स एंडरसन का पिछले तीन मैचों से दोस्तों सेकंड इनिंग्स में कोई भी विकेटें नहीं निकाल पाए, ये थोड़ी सी इनके साथ प्रॉब्लम बनी हुई है दोस्तों। इनकी जगह मार्क वुड को मौका दे सकते हैं या दोस्तों जोरफा आर्चर। आफ्टर टॉस आपके लिए टेलीग्राम पर अपडेट कर दिया जाएगा। भाई पाकिस्तान की ओर से बात करें तो आपके लिए शान मसूद ओपन करता हुआ नजर आ जाएगा। हालांकि लास्ट दो मैचों में इन्होंने फर्स्ट इनिंग में दोस्तों आप देख सकते हो आपके लिए हंड्रेड कर कर दिए, लास्ट मैच में भी आपके लिए वन फिफ्टी लेकिन सेकंड इनिंग्स में ज़्यादा कुछ नहीं कर पाया। और सेकंड इनिंग्स में दोस्तों एक मैच जो तो इनकी थर्ड इनिंग्स थी पीछे से, उसमें दोस्तों इन्होंने 135 बनाए थे, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं। आप शान मसूद को ट्राई कर सकते हो। वहीं आबिद अली के बारे में बात करें तो इनका इतना दोस्तों ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। यदि आप इन्हें ग्रैंड लीग की ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो। भाई अजहर अली हैं दोस्तों, इन्होंने भी इतना खास परफॉर्मेंस नहीं किया। और दोस्तों ये एशिया के बाहर एशिया के बाहर इतना दोस्तों ज़बरदस्त परफॉर्मेंस इन्होंने नहीं किया, लेकिन दोस्तों फिर भी आपके लिए गेम चेंजर प्लेयर साबित हो सकते हैं। बात करें बाबर आजम की, आपके लिए दोस्तों ऑल टाइम बेस्ट प्लेयर ये हो जाते हैं, तो आप यहाँ से इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो दोस्तों, आपके लिए काफ़ी बेस्ट ऑप्शन ही हैं। उसके अलावा बात करें असद शफीक आपके लिए शानदार ऑप्शन हो जाते हैं दोस्तों, आप चाहो तो इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। मोहम्मद रिजवान दोस्तों, इन्होंने ठीक ठाक बल्लेबाजी की है, एवरेज बल्लेबाजी की है। यदि आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। रिकॉर्ड आप एक बार सभी के देख सकते हो। सदाब खान दोस्तों, इन्हें मौका नहीं मिलने वाला मेरे हिसाब से, क्योंकि स्पिनर हैं दोस्तों, स्पिनर इतना ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस इंग्लैंड में नहीं कर पाता। वो बात अलग है, यासिर शाह लास्ट मैच में आठ विकेट ले गए थे और इन्होंने कहा भी था दोस्तों कि मैं इंग्लैंड की कंडीशन में भी दो बॉल को स्पिन करा सकता हूं। दोस्तों इनका कॉन्फिडेंस लेवल ये कि ये विकेट लेने में कामयाब हुए, हालांकि क्वालिटी स्पिनर भी ये हैं। आप देख सकते हो दोस्तों, इन्होंने पिछले कुछ मैचों में सेकंड इनिंग्स में अच्छी गेंदबाजी की, जबकि फर्स्ट इनिंग में इतनी अच्छी गेंदबाजी नहीं की, लेकिन दोस्तों आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर ये हो जाते हैं। उसके अलावा बात करें दोस्तों, आप देख सकते हो शहनशाह अफरीदी हैं, नसीम शाह हैं, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं दोस्तों। यंग फास्ट बॉलर हैं दोस्तों, काफ़ी पेस है और लाइन लेंथ भी काफ़ी अच्छी है, तो आपके लिए कभी भी गेम चेंजर साबित हो सकते हैं। आप चाहो इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। भाई मोहम्मद अब्बास हैं दोस्तों, ये भी आपके लिए एवरेज प्लेयर हो जाते हैं। लास्ट मैच में हालांकि इन्होंने तीन विकेट जरूर निकाले। तो चलिए बात करते हैं अब हम यहाँ से लास्ट मैच के आधार पर दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर शान मसूद हैं दोस्तों, जियो रूट हैं, Stuart Broad, Chris Woakes, Shaheen Shah Afridi हैं दोस्तों। उसके अलावा बाबर आजम है। आपके लिए सदाब खान यहाँ से हटा दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, सदाब खान को बिल्कुल आप हटा दीजिएगा यहाँ से, और आपके लिए जोस बटलर हैं, तो आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं दोस्तों। यदि सदाब खान खेलते हैं तो आपके लिए सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस रहने वाली है। स्मॉल लीग में आपके लिए लगभग लगभग आपके लिए निन्यानवे दशमलव दोस्तों निन्यानवे परसेंट लोगों की टीम में नहीं मिलेंगे, तो आप इन्हें सदाब खान को स्मॉल लीग में अवॉइड कर कर चल सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग में आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। As a captain vice captain भी आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो जाता है। चलिए बात करते हैं आप दोस्तों यहाँ से। अब दोस्तों आपके लिए ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बता देता हूँ कि इसमें आप चारों इनिंग्स अलग अलग खेल सकते हो। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ बैट बॉल इलेवन की। इस एप्लीकेशन की लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी दोस्तों, आप जाकर वहाँ से डाउनलोड कर लें। डाउनलोड कर कर आपके लिए RAJ123 code डालना है, इससे आपके लिए पचास रुपये कैश बोनस आ जाएगा। बहुत शानदार एप्लीकेशन है दोस्तों, आप यहाँ से देख सकते हो चारों इनिंग्स, ये सेकंड इनिंग्स दोस्तों, फर्स्ट इनिंग्स, तो चारों इनिंग्स आप अलग अलग खेल सकते हो। तो आप एक बार जरूर से ट्राई कर कर देखिएगा।
इसकी टीम का आपके लिए मैं डायरेक्ट फाइनल प्रीव्यू हमारे Telegram channel पर उपलब्ध कराऊंगा दोस्तों, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाएं। चलिए बात करते हैं अब हम यहाँ से हमारी DREAM11 Team के बारे में। विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करें तो जॉस बटलर और रिजवान। रिजवान हालांकि मैं थोड़ी सी ग्रैंड लीग की चॉइस कहूँगा दोस्तों, यहाँ पर जॉस बटलर आपके लिए शानदार चॉइस रहने वाली है, तो आप बिल्कुल इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो दोस्तों। इन्हें मैं अपनी टीम में बिल्कुल डेफिनेटली ट्राई करूँगा। आप चाहो तो इनकी जगह रिजवान को ट्राई करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो। बल्लेबाजी सेक्शन के बारे में बात करें तो आपके लिए जो रूट दोस्तों डिफॉल्ट चॉइस बाबर आजम। अब दोस्तों आपके लिए दो बल्लेबाज चूज करना है और दोस्तों यहाँ से शान मसूद को आप चूज कर सकते हो। आपके लिए तीन तो बिल्कुल डिफॉल्ट चॉइस रहने वाली है। अब आप ओली पोपे के साथ जाना चाहोगे, यहाँ से सिबली के साथ जाना चाहोगे या कारवली या दोस्तों रोरी बर्न्स। रोरी बर्न्स के पास दोस्तों काफ़ी अनुभव है और टेस्ट स्पेशलिस्ट है दोस्तों यहाँ से, तो मैं फिलहाल की स्थिति में रोरी बर्न्स के साथ जा रहा हूँ। जैसे कि आपने देखा होगा दोस्तों, हमने वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ भी लास्ट मैच में इन्हें ट्राई किया था और दोस्तों इन्होंने हमें निराश नहीं किया था। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये हमें निराश ना करें। और दोस्तों बात करें यहाँ से फवाद आलम की, यदि इन्हें टीम खिलाती है दोस्तों आपके लिए गेंदबाजी भी कर कर देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, गेंदबाजी भी काफ़ी अच्छी करते हैं, तो आप चाहो इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग की टीम में आओ दोस्तों, इन्हें आप अपने कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। दोस्तों ग्रैंड लीग का एक कॉम्बिनेशन मैं हमारे Telegram channel पर आपके लिए प्रोवाइड कराऊंगा, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा। फिलहाल की स्थिति में दोस्तों मैं इन चारों के साथ जाना पसंद करूंगा। अब बात करें दोस्तों यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन की। ऑलराउंडर सेक्शन बेन स्टोक्स आप खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। यदि पचपन दशमलव पचपन परसेंट में भी दोस्तों आप हो तो प्लीज़ उन्हें रिमूव, इन्हें रिमूव कर दीजिएगा, तो बिल्कुल आपके लिए खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। और दोस्तों वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना है अपने फ्रेंड के साथ, क्योंकि वो भी इन्हें अपनी टीम में से रिमूव कर दें। दोस्तों बुक्स को मैं अपनी बिल्कुल टीम में ट्राई करने वाला हूँ। उसके अलावा यदि सैम कुरन खेलते हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। अब बात करें दोस्तों यहाँ से बॉलिंग सेक्शन की। बॉलिंग सेक्शन की दोस्तों स्टुअर्ट ब्रॉड आपके लिए बल्लेबाजी कर कर देंगे गेंदबाजी के साथ साथ, तो बिल्कुल डेफिनेटली मैं इन्हें अपनी टीम में ट्राई करूंगा। उसके अलावा आपके लिए अब्बास आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो जाता है, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। जेम एंडरसन को मैं ट्राई नहीं करूंगा क्योंकि पिछले तीन मैचों की यदि सेकंड इनिंग्स के बारे में बात की जाए तो इन्होंने कोई भी विकेट नहीं निकाला है। उसके अलावा निसम शाह, शहनशाह अफरीदी आपके लिए ये दोनों अच्छा ऑप्शन हो जाता है। दोस्तों शहनशाह अफरीदी को मैं ट्राई करूंगा, आप चाहो तो निसम शाह को ट्राई कर सकते हो, काफ़ी यंग बॉलर है और अच्छा बॉलर है, वो ग्रैंड लीग में आप बिल्कुल इन्हें मिस मत करिएगा। उसके अलावा बात करें दोस्तों यहाँ से यासिर शाह, यासिर शाह को अपनी टीम में बिल्कुल डेफिनेटली ट्राई करने वाला हूं दोस्तों, आपके लिए बिल्कुल डेफिनेटली विकेट निकालने वाले हैं और मेरे हिसाब से दोस्तों पाँच से प्लस विकेट ये अपनी टीम के लिए निकाल कर दे सकते हैं दोनों इनिंग्स में। और दोस्तों यहाँ से यदि जोफ्रा आर्चर खेलते हैं तो बिल्कुल डेफिनेटली मैं इन्हें अपनी टीम में ट्राई करूंगा। अब मेरे दस प्लेयर होगा दोस्तों, एक प्लेयर आपके लिए एक एक्स्ट्रा गेंदबाज ट्राई करना है या ऑलराउंडर ट्राई करना है यदि सैम कुरन खेलते हैं, या दोस्तों आपके लिए बल्लेबाज ट्राई करना है, तो आप अपने हिसाब से दोस्तों ट्राई कर सकते हो। मैं फिलहाल की स्थिति में दोस्तों यहाँ से एक एक्स्ट्रा गेंदबाज मार्क वुड, जो कि दोस्तों मेरे हिसाब से आपके लिए नाइन्टी परसेंट खेलते हुए नजर आ जाएंगे, इन्हें ट्राई कर कर चल रहा हूँ। चलिए बात करते हैं दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करें तो आपके लिए तीन ऑप्शन बेस्ट हो जाते हैं। यहाँ से क्रिस वोक्स, जो रूट और दोस्तों यहाँ से बाबर आजम, आपके लिए तीन ऑप्शन बेस्ट हैं, आप इनमें से अपना कैप्टन वाइस कैप्टन चूज कर सकते हो दोस्तों स्मॉल लीग के लिए। ग्रैंड लीग के लिए दोस्तों क्या सिचुएशन रहने वाली है वो आपके लिए आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर अपडेट कर दी जाएगी। दोस्तों आप इनको बिल्कुल डेफिनेटली मिस नहीं कर सकते as a captain vice captain. Last match में हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन ए रहे दोस्तों, कैप्टन क्रिस वोक्स थे, वाइस कैप्टन बाबर आजम थे। आप चाहो तो जियो रूट को भी रिटेट कर सकते हो as a captain vice captain. दोस्तों फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन आपके लिए टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। और दोस्तों यदि वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर करना है, यदि वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।